गांव फुर्तीपुर में रहने वाले motu aur patlu का दोस्ताना रिश्ता हमेशा ही हर किसी को हंसी में डाल देता था। गांव वाले उनकी मस्ती भरी कहानियों के लिए मशहूर थे। एक दिन गांव में एक नया आयोजन हुआ, जिसने सभी को एक साथ लाने का मौका दिया। वह था केक मेकिंग कंपटीशन। गांव वालों के बीच यह प्रतियोगिता बहुत ही पॉपुलर थी और लोग बड़े उत्साह से इसमें भाग लेने के लिए तैयार थे। motu aur patlu ने भी इसमें भाग लेने का निर्णय किया, क्योंकि उन्होंने सुना था कि इस बार का विजेता बहुत बड़ा इनाम जीतेगा। प्रतियोगिता का दिन आया और सभी लोग अपने अपने केक्स बनाने के लिए बने हुए थे। motu aur patlu ने भी एक दूसरे के साथ मिलकर एक शानदार केक बनाने का निर्णय किया। patlu ने मोटू से कहा, दोस्त, हमें एक ऐसा केक बनाना चाहिए जो सबको याद रहे। मोटू हंसते हुए बोला, हाँ, और हमें इसमें एक खास तड़का भी डालना चाहिए ताकि हम विजेता बन सकें। वे दोनों बड़े उत्सुकता और मनोबल के साथ अपना काम शुरू कर दिया। उन्होंने विभिन्न रंगों की इस्तेमाल से एक बहुत ही सुंदर केक बनाया, जिसमें खासतर से मस्ती भरे motu patlu के चेहरे बने थे। प्रतियोगिता के दिन सभी केक बनाने वाले गांव वाले अपने अपने केक्स लेकर आए। सभी केक्स बहुत ही रोचक और स्वादिष्ट दिख रहे थे। लोग देखने के लिए उत्सुकता से भरे हुए थे कि कौन विजेता बनेगा। motu aur patlu ने अपना केक भी लेकर पहुंचा। उनका केक बड़ा ही शानदार और अनूठा था। सभी लोग देखकर हैरान हो गए कि इतना रोचक केक कौन बना सकता है। प्रतियोगिता का समय आया और जजों ने सभी केक्स को एक एक करके जरूरत और रुचि के हिसाब से जज में दी। motu patlu के केक को देखकर जजों ने तारीफें देना शुरू किया। जज एक, यह केक बहुत ही स्वादिष्ट है और इसमें यह देखकर हंसी आ रही है। जज दो, हाँ, इसमें कुछ खास बात है जो इसे हटकर बनाती है। जज तीन, मुझे लगता है कि यह केक विजेता होने के लायक है। अंत में जजों ने motu patlu के केक को विजेता घोषित किया। गांव वाले हंसते हुए और तालियों की गूंज के साथ इन दोनों का स्वागत किया। motu aur patlu ने अपनी जीत का श्रेय सभी को दिया और कहा, हमारा यह केक तुम सभी के साथियों के मस्ती भरे मोमेंट्स को आदर्श रूप से प्रस्तुत करने का प्रयास है।
हमें खुशी है कि तुम सभी इसे पसंद कर रहे हो। इस जीत के बाद मोटू और पतलू ने गांव वालों के साथ खुशियां बांटी और उनकी मस्ती ने गांव को रौंगत से भर दी। यह प्रतियोगिता ने सिखाया कि जीवन में कभी-कभी हंसी और मस्ती का भी अपना एक महत्व होता है और एक छोटी सी दृढ़ता से हम किसी भी मुश्किल को पार कर सकते हैं।
Which story did you like? Tell us in the comment box and like and share. Don't forget to subscribe to our story.